प्रेस्टुड़ेंट शुरू करते हैं आज का हमारा ये लेक्चर third lecture आएगा इस chapter का जो हमने शुरू किया था potential आ एलेक्ट्रिक potential चाप्टर 2 हमने शुरू किया था इस chapter का हमारा third lecture आएगा यानि आज का जो लेक्चर है वो तुम लोगों के लिए बहुत इंपोर्टन रहने वाला है तो चलो आज का ये लेक्चर हम शुरू करते तो आज का लेक्चर हम शुरू करेंगे अचेज़ पॉंट जो हमने लास्ट लेक्चर किया था एक्षाल लाइन पे हमने पोटेंशीयल देखा था अब क्या देखेंगे हम झा आज कीटोरियल लाइन पर सेक्ट Applause हमने देखेंगे एकुकु त्यूरीयल लाइन पर हम देखते हैं डियाग्रम ड्रो करते हैं सब्सक्राइब माइनस क्यू चार्ज यह हमारा प्लस क्यू चार्ज है तो नों क्या बीच का डिस्टेंस हमारा ट्वाइज रहेगा इधर से डैपोल मुमेंट फ्रॉम निगेटिव चार्ज तो पोजरिव चार्ज यह तो बेसिक बात है इसके कोई क्यू पोईंट पर हम पोटेंशियल चेक करेंगे त recruit of q इस गीू पोईंट पर हम मुटेंशियल चेक करेंगे रिगए हमने य और एक्यू और dq जोन क्या तो तो नहीं अंगल मेराा theta है अगर theta रहा तो AQ is equals to BQ रहेगा, ये दोनों साइट मेरे equal रहेगा, तो ये A है, ये Y है, ठीक है, potential for plus Q के लिए, potential is plus Q, for point charge potential रहता है हमारा KQYR, ये तो हम जानते है, K का value 1 by 4 pi, epsilon or not, ये भी हम जानते है, ठीक है, plus Q के लिए potential at Q, plus Q के लिए potential at Q, Q point, 1 by 4 pi, epsilon or not, Q divided by BQ, minus Q के लिए potential difference, 1 by 4 pi, epsilon or not, minus Q by AQ, ठीक है, बहुत बढ़िया भाई, लेकिन ये जो distance जो मेरे equal है, AQ और BQ, क्योंकि ये angle theta और ये angle theta, जो ये isosily strangle है, और isosily strangle के लिए हम थेरम जानते है, कि sides opposite to equal angles are equal, sides opposite to, इधर से लिख देता हूँ, खोड़ा साहसा नहीं होगी, तो बहुत दिखाई देगा, isosily strangle के लिए, एक थेरम है, कि sides opposite to equal angles, भी equal, यानि हमारा हो जाएगा, AQ is equals to BQ, ठीक है, total potential हमारा this, plus this, एक plus charge, इस minus charge हो गया, पीच में minus, तो यानि हो जाएगा, मेरा AQ is equals to BQ, इस थेरम के मुताबिक हमारा हो जाएगा, AQ is equals to BQ, ठीक है, अगर AQ is equals to BQ हो गया, तो net potential आजाएगा, मेरा जीरो, ठीक है, अगर AQ is equals to BQ आगया, तो यह cancel, यह cancel चला जाएगा, net potential मेरा कितना आएगा, जीरो, ठीक है, since BQ is equals to AQ, AQ is equals to BQ, क्यों equal होँआ, क्योंकि यह isosilis triangle है, ठीक है, और AQ is equals to BQ हो गया, तो potential difference मेरा कितना आता है, जीरो, ठीक है, समझ में आया, equatorial line पे, potential difference मेरा क्या आता है, 0, चैनि potential difference, अच्छा common sense बली बात है, अगर potential difference मेरा 0 आएगा, तो work done कितना आएगा, work done भी 0 आएगा, अगर potential difference मेरा 0 आया, तो work done भी 0 आएगा, तुम लोग ऊचोंके, work done के से 0 आता है, क्योंकि potential equals to work done per unit charge है, अब पोटेंशियल ही अगर जीरो रहा तो अग्डन भी तो मेरा जीरो रहेगा ही रहेगा ठीक है कोई दिक्कत वाले बात तो है नहीं समझ में आया उतालो यह अपनों स्क्रील को पॉस करो और पड़ावाट यह उतालो यह उताल लिया चलो नेक्स्क नेट इलेक्ट्रोस्ट पोटेंशियल नेकर्ट्रीक पोटेंशियल इलेक्ट्रियाल ईकथरेंशियल लाइन एक्यट्रीयल लाइन विल एट एन्य पॉइंट उन्दि टाइपोब, एट एन्य पॉइंट उन्दी डाइपोब, ठीके, तो यहाँ पे थुड़ा सा डाइग्रम दिखाई नहीं दे रहा है, मैं थोड़ा सा कलर चेंज करके, मैं डाइगरम अच्छी तरह से ड्रो करके देता हूँ, ठीके, यह माइनस क Q charge है यह प्लस Q charge है यह मेरा center O ठीक है यह A point है अगर किसी को दिखाई नहीं दे रहा है यह A point है और यह B point है ठीक है अब यहाँ पे किसी एक point यह कुछ भी एक point हो सकता है यहाँ पे एक point रखा गया है P यहाँ पे एक point रखा गया है P ठीक है तो यह R1 है यह R1-R2 ठीक है यह R1 यह distance मेरा R1 है ठीक है यह distance मेरा R1 है यह distance सबोज यहाँ पे अगर मैं कुछ distance दे रहे है तो यह PD distance मेरा R1 है और यह BP distance मेरा R2 है यह PD distance मेरा R1 है और BP distance मेरा R2 है ठीक है ओके तो और यह मेरा R1 वेक्टर है तो AD डिस्टेंस क्या होगा मेरा R1-R2 अब तुम लोग सोचों कि कि सर यह डिस्टेंस माइनस कितना अगया यहाँ पर हम एजूम करते हैं यहाँ पर हम एजूम करते हैं पर हम एजूम करते हैं यह पर यह डिस्टेंस जो है यह डिस्टेंस जो है और बिस्टेंस जो है तो नो मेरा एक्वेल हो जाएगा ठीक है and we know that and we know that subtraction and we know that subtraction r1 minus r2 अगर difference हम निकालना चाहे ये भी vector है तो ये भी vector हम अगर मान के चले तो मेरा resultant vector क्या होगा resultant vector या displacement vector क्या होगा final vector minus initial vector अगर ये मेरा initial vector है r2 और ये मेरा final vector है r1 तो हो जाएगा मेरा r1 minus r2 अगर if if क्या condition हम consider करेंगे if the p is very very near to d ठीक है तो यहाँ पे क्या consider कर रहे हम यहाँ पे हम यहाँ पे हम क्या consider कर रहे है कि plus q के लिए b a कितना होगा b plus q ठीक है 1 by 4 by epsilon not 1 by 4 by epsilon not ठीक है q by r1 v plus q के लिए sorry q by r2 distance मेरा r2 ठीक है and v minus q के लिए क्या रहेगा 1 by 4 by epsilon not minus q by r1 ठीक है b plus q total का मतलब plus आ जाएगा plus b minus q तो यहाँ पे हम k q common ले सकते है हो गया मेरा 1 by r2 minus 1 by r1 ठीक है तो k q common हम lcm लेते है r1 r2 हो गया मेरा r1 minus r2 ठीक है अम फ्रॉम फ्रॉम डाइग्राम अगर यह angle मेरा theta है तो from figure से from triangle from figure वोगर triangle ABD से, triangle ABD से यह theta है, तो angle ADB, यह जो मेरा angle ADB है, यह angle मेरा theta है, तो यह angle मेरा 90 degree हो गया, यह हो गया मेरा hypotenuse से भी, यह हो गया मेरा base, पर यह हो गया मेरा perpendicular, तो from triangle ABD से हम लिख सकते है, from triangle ABD से लिख सकते है, cos theta, cos theta क्या लिख सकते है, cos theta क्या लिख सकते है, cos theta क्या लिख सकते है, यह भी theta हो जाएगा, अगर यह theta हो गया, तो यह angle मेरा theta हो जाएगा, similar angle, यह angle मेरा theta हो जाएगा, तो हम from ABD triangle से cos theta क्या लिख सकते है, cos theta equal to लिख सकते है, काल ये brown hair, brown मतलब ad और hair मतलब hypotenuse, मतलब ab ठेक है अब ad is equals to हम लिख सकते ab cos theta ठेक है अब ad का मतलब distance मेरा r1 minus r2 और ab मतलब dipole का distance मतलब twice a cos ठेक है r1 minus r2 के जगा पे हम twice a cos theta लिखेंगे और हम assume करेंगे assuming assuming r1 into r2 is approximately equals to r square ठेक है तो फिर हम r1 equals to r2 हम पकड़ेंगे फिर r1 into r2 r1 equals to r2 नहीं खोड़ो r1 into r2 जो है वो approximately equals to हम r square पकड़ें ठेक है assume करते हैं तो हो गया मेरा k q r1 minus r2 के जगा पे हम लिखेंगे twice a cos theta ठेक है और r1 into r2 के जगा पे हम लिखेंगे r square ठेक है तो k तो रहे गया twice a q into cos theta नीचे मेरा r square ठेक है this is the any point expression this is the potential expression for potential due to any point of it actually यहाँ पी हम कुछ चीज़े assume करते हैं और this proof हम कुछ चीज़े assume करते हैं क्या-क्या assume करते हैं first assume करते हैं this p point p is very very near to d very very near to d ठेक है उसके बाद vectorially हम ad को निकालेंगे displacement vector final minus initial ठेक है so ad हो गया मेरा r1 minus r2 okay और यही से हमने यह सारे चीज़ें हमने एजूम किया और एक चीज़ हमने एजूम किया और एक चीज़ हमने एजूम किया क्या एजूम किया कि r1 into r2 जो है वो approximately हो गया मेरा r2 समद में आया तो potential for first case potential plus क्यों कितरा 1 by 4 by epsilon यानि KQ by R1, R2 और रिस चार्ज के लिए माइनस कीव के जाले KQ by R1 तो टोटल पोटेंशियल at any point this calculation किया R1 माइनस R2 के जगा पे हमने twice a cost तिटा बिठा दिया ठीके और R1 into R2 को था हम एप्रोक्सिमेटल र स्क्वेर पकनी चुके twice a Q के जगा पे हम डाइपोल मॉमेंट P बिठा सकते तो V at any point V at any point या पे मेरे को दिखाई नहीं दे रहा है तो V at any point अगर इसको में थोड़ा सा मोडिफाइड करके लेको V at any point K तो रहे गया twice a Q यानि डाइपोल मॉमेंट P K P cost तिटा divided by R2 K P cost तिटा divided by R2 अपने स्क्रीम को pause करो और फटा फटीचका उटानो ठीक है next equipotential surfaces हाँ यह बहुत थी मैंने कहा था यह बहुत थी important topic है very very important topic है यह स्टार मार्की में दे रहा यह very very important topic है ठीक है equipotential surfaces equipotential equal potential equipotential मतलब equal potential मतलब यह ऐसा एक surface है ऐसा एक surface है जाकि एनी दो point के बीच पे सापूज यह a point है यह b point है तरफेस मतलब sphere हो सकता है plane हो सकता है ठीक है तरफेस मतलब cylinder बोलो sphere बोलो sheet बोलो ठीक है cylinder sphere ठीक है sheet ठीक है तो potential difference कितना होगा 0 work done कितना होगा 0 ठीक है ना यानी equipotential मतलब equal potential वाला surface equipotential मतलब equipotential मतलब equal potential वाला surface यानी एक ऐसा surface है ऐसा plane surface है जहाँ पे potential difference मेरा equal रहता है ठीक है तो हम definition देखते equal equipotential surface का इचीज़ एसा surface इचीज़ एसा surface at every point पोईच्टियल वाला पोईच्टियल वाला इस सेम जो मेने गोला है भी सेम इसकोड equal potential surface क्या सेम है क्या सेम है potential due to charge distribution हाँ क्या सेम है के सर potential मेरा इसलिए इस तरह के surface को हम क्या बोलेंगे सर हम बोलेंगे equipotential surface देखो मैं अंडलन करके दे रहा हूँ एक ऐसा surface है it is a surface एक ऐसा surface है at every point of which due to the charge distribution potential is same is called equipotential surface ठीक है अब कैसे आता equipotential surface हम देखते है from uniform electric field अगर मेरा uniform electric field है और uniform electric field मेरा equipotential surface कैसा रहेगा यह देखो यह देखो ठीक है equipotential surface यह uniform potential है uniform electric field है uniform electric field है this is the uniform electric field this is the uniform electric field यह देखो यानि sheet के इस point में यह sheet और यह sheet के बीच का potential difference मेरा क्या रहेगा 0 रहेगा 0 रहेगा क्योंकि यह sheet के दोनों point या फिर इस sheet के भी किसी भी दोनों point के potential difference मेरे 0 रहेगा ठीक है तो पर uniform electric field यह रहता है मेरा यह electric field मेरा uniform है यह electric field मेरा uniform electric field ठीक है uniform electric field के लिए कैसा रहेगा यह देखो यह देखो ठीक है V1, V2, V3 हमने पकड़ा है सब्सक्राइब V1, V2 potential difference मेरे same रहेंगे plane equipotential surfaces ठीक है क्या नाम देखे हम इनका plane equipotential surfaces ठीक है और potential difference मेरा क्या रहेंगे 0 रहेंगे ठीक है for an isolated charge यानि एक charge जो है वो रुका हुआ किसी भी एक point charge isolated charge मतलब point charge isolated charge मतलब point charge ठीक है isolated charge मतलब point charge तो point charge के लिए equipotential surface कैसा रहेंगा हम imagine कर सकते एक Gaussian surface यानि sphere हम imagine कर सकते एक Gaussian surface ठीक है यह देखो सपोज यह एक isolated charge है यानि एक point charge है इसके चारों और electric field ऐसे रहेंगे surface रहेगा sphere यह देखो surface रहेगा sphere surface रहेगा मेरा sphere रहेगा ठीक है तो spherical equipotential surface यानि uniform electric field uniform electric field के लिए मेरा equipotential surface कैसा रहता है plain surface रहता है metal sheet रहता है this is a point charge point charge के लिए electric field मेरा outward direction पे electric field मेरा outward direction पे electric field मेरा outward direction पे और इसके लिए मेरे कैसा रहेंगे equipotential surface कैसा स्पेरिकल रहेंगे इसके लिए मेरे equipotential surface रहेंगे spherical ठीक है spherical surface इसके लिए मेरे रहेंगे spherical surface यानि sphere के सपोज इस point पे और इस point का potential difference मेरा 0, क्यों 0 है, क्योंकि यहां का जो potential है और यहां का जो potential है, जो B1 equals to B2, equal potential, that is why it is called equipotential surface, या इसी surface के उपर किसी भी एक दोनो point के बीच के potential difference 0 है, difference 0 मतलब सारे के सारे potential मेरे equal, पास समझ में आया, कोई दिपकर ठीक है, कुछ rules देख लेते हैं, कुछ properties of equipotential surface क्या-क्या है, प्रोपार्टिस देख लेते हैं, क्या-क्या प्रोपार्टिस है, equipotential surface के, number 1, low work done is moving, यानि work done 0, obviously अगर potential difference अगर मेरा 0 रहेगा, तो work done भी मेरा 0 रहेगा, ठीकि यही बोला गया है, अगर potential difference 0 तो work done 0, इसी यही बो बोला गया है, एक number पर, दो नमबर पर क्या बोला गया है, यही इसी का mathematical potential difference, work done पार उनिट चार्ट, अगर potential difference मेरा 0 रहता है, ए पोईंट में potential difference आप उस पकड़ा भी है, तो नो बी भी, तो difference 0, तो work done 0, work done पार उनिट चार्ट, चार्ट तो 0 नहीं होगा, तो इदर से work done क्य होगा, बहुत अनिको सुझी, देखिए, जो उपर वाला जो line में, shortcut में दिया है, यह line है आपे खुरा सही लावरते दिया जया है, यानि अगर potential difference अगर मेरा 0 है, क्योंकि इक्वी potential है, ठीक है, क्योंकि यह equipotential है, और equipotential surface में potential difference मेरे, potential मेरे equal रहते है, potential equal रहने के कारण potential difference जो है, वो मेरे 0 हो गया, potential difference जब 0 हुआ, तो work done भी मेरा 0 हो गया, ठीक है, next क्या है, the electric field is always perpendicular to the element DL of the equipotential surface, प्रिवियर्श स्लाइट के बारे में आगर में चट्चा करूं, प्रिवियर्श स्लाइट के बारे में चट्चा करूं, या तो equipotential surface के जो direction है, वो perpendicular to the surface रहेगा, ऐसे, परपेंटिकुलाटिन सर्फिस रहे रहे ठीक है अम ये अशा परपेंटिकुलाटिन सर्फिस रहे आए से बास समझ में आया ठीक है तो वाउट्ट न जीरो since no work is done on equipotential surface so line integral of electric field also zero क्योंकि वाग्डान का तो मत्नब तो यही होता है ना लाइन इंट्रिगेल निगेटिव लाइन इंट्रिगेल ऑफ इलेक्ट्रिक पील्ड ओवार एनी लाइन यह भी मेरा जिरो रहेंगे तेक है पु North आ से दृट्रिगेल तो इडियाइन तो मेरा जिरो नहीं होगा तेक है कौस गिना जीन मतarningडिवी ही निग viruses rumors कमिया गया अरेक्शन से अता Subscribe E 0 नहीं होगा, DL भी 0 नहीं होगा, तो cos theta equals to 0 और cos 0 कब आता है, cos 0 कब आता है, जब theta is equals to 90 degree ठीक है, theta is equals to 90 degree ठीक है, next property is क्या है, equipotential surface indicates region of strong or weak electric field equipotential surface क्या indicate करता है, एक ऐसा region indicate करता है यहाँ पर strong electric और weak electric field हो, अब यहाँ पर सबसे strong electric field अब यहाँ पर gap है, यहाँ पर weak electric field, यहाँ पर gap है यहाँ पर gap है, यहाँ पर weak, यहाँ पर gap नहीं है, यहाँ पर strong electric field ठीक है smart electric field is defined as negative potential gradient यह हम proof करें यह अगले lecture पे हम proof करेंगे, electric field defined as negative potential gradient यानि electric field is equals to minus dbydr या dbydr ठीक है electric field equals to minus db by dr, यह जो, by db by dr, यह हम third lecture पर हम prove करें, ठीक है, और dr equals to this, since db is constant, ठीक है, b 0, potential difference 0, potential difference 0, तो b का differentiation क्या आएगा, constant आएगा, क्योंकि constant क्या differentiation मेरा 0 होता है, ठीक है, db itself is a constant, तो b क्या होगा मेरा, 0 यह होगा, ठीक है, sorry, db क्या होगा मेरा, constant होगा, b 0 है, potential difference मेरा 0 है, तो db itself क्या हो जाएगा, constant हो जाएगा, since db is constant on equipotential surface, so, so dr क्या हो जाएगा, inversely proportional to 1 by e, यानि electric field जितना strong होगा, distance उतना घर्टा जाएगा, जहाँ पर electric field strong है, वहाँ पर distance मेरा घर्टा जाएगा, ठीक है, if e is large, dr will be small, यही मैंने बोला, if e is strong or large, dr will be small, that is, the separation of equipotential surfaces will be smaller, ठीक है, यानि equipotential surface के जो separation है, सबोज यह एक मेरा surface है, यह एक मेरा surface है, इन दोनों surface का बीच का जो gap है ना, वो बहुती छोटा है, smaller, ठीक है, बहुती छोटा है, तू equipotential surfaces never intersect, दो equipotential surfaces कभी भी intersect नहीं करते, तू equipotential surfaces never can, cannot be intersect, ठीक है, सो students, आज के लिए, आज का lecture, यहां तक ही समाफ्ट करते, अगले lecture पे हम यह बाले जो है, electric field is equals to minus negative potential gradient, यह हम प्रूब करेंगी और यहां से हम बागी दीरी तीरे कापाचितल स्थोर बढ़ें, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो, stay safe, stay at home, thank you so much.